तो welcome back, मैं हूं आपका दोस्त Vipan and today we going to start quick revision के लिए Current Affair की न्यू सीरीज। सो 2022 और 23 के इंपॉर्टेंट करंट को हम यहां पर इस सीरीज में देखेंगे। सो वीडियो 5 और 7 मिनट के अप्रोक्स होगी। अगर वीडियो में कुछ अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको लाइक करना और शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। सो करते हैं स्टार्ट भाई। जो फर्स्ट करंट है, इंडियन नेवी डे कब सेलिब्रेट करते हैं? 4 दिसंबर को। क्यों करते हैं भाई? क्योंकि ऑपरेशन ट्राइडेंट कंडक्ट हुआ था इन दी 1971 में इंडो पाकिस्तान वॉर के अराउंड। इंडियन नेवी ने क्या किया था? कराची पोर्ट को सीज किया था इस ऑपरेशन के अंडर। दैट्स वाई उस दिन को हम सेलिब्रेट करते हैं as a Indian navy day के रूप में। जो 2022 में हमने इसको सेलिब्रेट किया एट दी विशाखापट्टनम। पहले इसको न्यू दिल्ली में सेलिब्रेट करते थे, लेकिन इस ईयर 2022 में मीन्स के प्रीवियस ईयर विशाखापट्टनम में इसको कंडक्ट किया। थीम क्या थी? Going out to the neighbour of the maritime. Indian army day 15 january को सेलिब्रेट करते हैं। जो हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कौन है? जनरल मनोज पांडे। और एक चीज और ध्यान में रखना, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन है हमारे? Anil Chaudhary. Then air force day कब सेलिब्रेट करते हो? 8 अक्टूबर को। जो हमारे एयर चीफ मार्शल हैं Vivek Ram Chaudhari. Then Indian navy day 4 दिसंबर को पता ही है हमें। Then जो हमारे इसके एडमिरल आर हरि कुमार इसके हेड हैं, मीन्स के चीफ हैं। सो करते हैं स्टार्ट नेक्स्ट। यहाँ पर मालाबार एक्सरसाइज जो कि क्वाड कंट्रीज के बीच में कंडक्ट होती है भाई। क्वाड कंट्रीज कौन कौन सी हैं? India, USA, Japan, Australia, 4 countries हैं। 2022 में इसको कंडक्ट किया गया था in the Japan at the Tokyo. Next भाई, अल नजा एक आर्मी एक्सरसाइज है जो कि इंडिया और ओमान की ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है जो कि कंडक्ट हुई थी एट दी बीकानेर राजस्थान में। Then Vostok जो कि भाई रशिया के द्वारा कंडक्ट की गई थी, जहां पर इंडिया ने भी पार्टिसिपेट किया था। लेकिन जहां पर जो कुछ एरिया जो जापान के साथ में एक्सरसाइज होनी थी, जापान वाले एरिया के साथ में, देन इंडिया ने वहां पर जाने से इनकार कर दिया था। नेक्स्ट उदार शक्ति, ये एक एक्सरसाइज है जो कि इंडिया और मलेशिया के बीच में कंडक्ट होती है एवरी ईयर। ओके, नेक्स्ट भाई biennial Pacific dragon drill जो कि कंडक्ट हुई थी between the South Korea, USA and Japan के बीच में। नेक्स्ट यहाँ पर बिनवैक्स एक 2022 में जो एक्सरसाइज हुई थी इंडिया और वियतनाम की बाइलेटरल आर्मी एक्सरसाइज है। मेनली इसका थीम क्या था? जो हमारे पीस कीपिंग ऑपरेशन होते हैं होते हैं in under the United Nations, जो कि हम blue helmets peace keeping forces भेजते हैं इन दी सूडान, लिबिया, जो भी हमारी कुछ स्ट्रगल कर रही हैं कंट्रीज, सो उसको जहाँ पर हमारी थीम थी mainly employment and deployment of the engineer company and the medical team as a part of United Nation contingent for the peace keeping operations के लिए। ओके, सो ध्यान में रखना इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट भाई गरुड़ा शक्ति, मित्र शक्ति, शक्ति, गरुड़ा शील्ड, ये सभी इंपॉर्टेंट हैं। इनका नेम थोड़ा सा आपको कंफ्यूज कर सकता है, दैट्स वाई रीड करना। गरुड़ा शक्ति बायलैटरल एक्सरसाइज है between the special forces of India and Indonesia.
लेकिन जो गरुड़ा शील्ड है, जो एक्सरसाइज है between the Indonesia national armed force and USA Indo Pacific command के बीच में, मींस के इंडोनेशिया एंड यूएसए के बीच में कौन सी एक्सरसाइज होगी? गरुड़ा शील्ड। समझे बात भाई। देन ऊपर की ओर मित्र शक्ति, मित्र शक्ति किनके बीच में होती है अभी? इंडिया और श्रीलंका के बीच में। लेकिन जो होगी Shakti exercise between the India and France के बीच में, एक बायलैटरल एक्सरसाइज है इंडिया और फ्रांस के बीच में शक्ति एक्सरसाइज। लेकिन जो मित्र शक्ति है between the India and Sri Lanka. Then समुद्र शक्ति वो होगी हमारी इंडिया एंड इंडोनेशिया के बीच में। नेक्स्ट भाई लास्ट में जो एक्सरसाइज है हमारी मैत्री, मैत्री किनके बीच में होगी? इंडिया और थाईलैंड की आर्मी के बीच में। सो भाई सभी एक्सरसाइज इंपॉर्टेंट थी हमारी रिवीजन के पर्सपेक्टिव से। सो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलेंगे ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो के साथ। Bye bye.